दोस्तों यदि आपने पिछले वीडियो देखे होंगे तो आपको पता होगा कहाँ पर हमने जो क्वेश्चन है ख़त्म किए थे। तो दोस्तों पहले आपको ये बताता हूँ कौन सा चैप्टर चल रहा था। चैप्टर दोस्तों आपका यहाँ पर चल रहा था, चैप्टर था दोस्तों आपका नवा, जो आपकी Polytechnic Entrance Exam की फिजिक्स है, तो उसमें नवा नंबर चैप्टर जो दोस्तों आपका था Simple Pendulum और Wave Motion Sound. तो ये दोस्तों चैप्टर आपका चल रहा था। इसमें मैंने देखिए चवालीस क्वेश्चन पूरे करा दिए हुए, चार पार्ट में मैंने चवालीस क्वेश्चन को कवर करा दिया, थ्योरी भी करा दी है। नहीं देखा तो जाके देखिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो इस वीडियो में दोस्तों पैंतालीस नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो उसके पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है, यदि यदि आपने भी इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों जो जिन्होंने सब्सक्राइब कर लिया, यदि उन्होंने बेल आइकन को नहीं क्लिक किया तो बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। और दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड अपने दोस्तों के साथ दोस्तों शेयर भी कर दीजिए। इतना काम कर दीजिए। अब दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है ANIL KUSHWAHA, आप देख रहे हैं Anil Study Centre. चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर पैंतालीस नंबर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, एक हज़ार हर्ट्ज की आवृत्ति की एक तरंग बिंदु x और y के बीच 400 मीटर की दूरी दो सेकंड में तय करती है। कोई बिंदु x है, उसके बाद y है, उनके बीच की दूरी दोस्तों 400 मीटर दी हुई है। उसके बाद तो बिंदु x और y के बीच तरंग दैर्ध्यों की संख्या कितनी होगी, कितनी तरंग दैर्ध्य होंगी। चलिए दोस्तों इसका सोल्यूशन बताते हैं। यानी यहाँ पर मैंने सॉल्व करके रखा हुआ है। तो देखिए, तो यहाँ पर देखिए x और y के बीच की जो दूरी है 400 मीटर यहाँ पर दी हुई है, इसको तय करने में समय कितना लग रहा है, दो सेकेंड। अब दोस्तों देखिए यहाँ पर n का मान जो आपकी आवृत्ति है उसको एक हज़ार हर्ट्ज दिया हुआ है क्वेश्चन में। अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करना है, क्यों मैंने यहाँ पर इसको m माना हुआ है, मेन प्रॉब्लम ये है। तो देखिए यहाँ पर मैंने माना हुआ, माना तरंग दैर्ध्यों की संख्या m है, जो पूरी तरंग दैर्ध्य होंगी x और y के बीच में, उनमें हमने मान लिया जो तरंग दैर्ध्य की संख्या होगी m होगी। उसके बाद एक तरंग दैर्ध्य की जो लंबाई हमने मान लिया लैम्डा मान लिया, एक तरंग दैर्ध्य की लंबाई लैम्डा मान लिया। दोस्तों टोटल m है, एक हमने लैम्डा मान ली तो टोटल की जो लंबाई हो जाएगी कितनी हो जाएगी, m into lambda. दोस्तों एक की लैम्डा थी तो m की कितनी हो जाएगी, m into lambda. अब आपको टोटल दूरी पता है x से y के बीच में कितनी है, चार सौ मीटर। तो जो m into lambda हो जाएगा चार सौ के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, m का मान निकालेंगे तो आएगा चार सौ बटे लैम्डा, चार सौ अपॉन लैम्डा। अब दोस्तों देखिए यहाँ से अब हम लोग को चाल निकालनी होगी, क्योंकि आपको फार्मूला पता है जो होता है v बराबर n lambda. तो यहाँ से भी चाल हमको निकालना जरूरी है। चाल कैसे निकालेंगे, देखिए आपको पता है यहाँ पर कि चार सौ मीटर की दूरी को तय करने में समय कितना लग रहा है, दो सेकेंड। तो आपको पता है चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। दूरी है दोस्तों चार सौ मीटर, यहाँ पर समय आपका दो सेकेंड लग रहा है, तो जब भाग देंगे दो सौ मीटर प्रति सेकेंड आ जाएगा। तो ये आ गई दोस्तों आपकी चाल।
आगे दोस्तों देखिए यहाँ पर जब फार्मूला लगाएंगे v बराबर n lambda वाला, तो v का मान दोस्तों 200 हमने निकाल लिया है, फिर n का मान दिया हुआ है 1000। दोस्तों जब दोस्तों इसका भाग देंगे आएगा 0.2 मीटर। तो इसका मतलब हुआ कि एक तरंग दैर्ध्य की लंबाई दोस्तों कितनी हो जाएगी, 0.2 मीटर। अब देखिए इस लैम्डा का जो मान आया है वह हम लोग समीकरण एक में रखेंगे। समीकरण एक में कहाँ रखेंगे, जहाँ पर हम लोगों ने लैम्डा को माना हुआ है। तो देखिए इस पर रखते हैं दोस्तों वैल्यू, देखिए क्या आएगा। तो यहाँ पे देखिए 400, उसके बाद 0.2, दशमलव दोस्तों यहाँ से हटाएंगे, ऊपर एक जीरो बढ़ा देंगे तो चार हज़ार बटे दो हो जाएगा। अब देखिए 4000 में 2 से भाग देंगे तो आएगा 2000। तो यहाँ m का मान दोस्तों 2000 आया। इसका मतलब ये हुआ कि x से y के बीच में दोस्तों, जो x से y के बीच में तरंग दैर्ध्यों की संख्या कितनी हो जाएगी यहाँ पर 2000। तो यही दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ दोस्तों जो विकल्प नंबर सी यहाँ पर है वह आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो जो क्वेश्चन है दोस्तों सी नंबर विकल्प है सी, ये आपका राइट हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। चलिए दोस्तों अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, एक मनुष्य किसी खड़ी चट्टान के पास ताली बजाता है और उसकी प्रतिध्वनि पाँच सेकंड पश्चात सुनाई देती है। यदि ध्वनि की चाल 346 मीटर पर सेकंड हो तो चट्टान व मनुष्य के बीच की दूरी आपको ज्ञात करनी है। चट्टान और मनुष्य के बीच में कितना फासला है ये आपको ज्ञात करना है। देखिए कैसे करना है, चलिए आपको बताता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर इसको सॉल्व किया हुआ है। मान लिया दोस्तों ये आपका कोई मनुष्य है। देखिए मैंने आपको यहाँ पर फिगर के द्वारा समझाया हुआ है। मान लीजिए ये आपका कोई मनुष्य है, ये आपकी कोई चट्टान है, इनके बीच की दूरी आपको ज्ञात करनी, तो हमने मान लिया इनके बीच की दूरी एक्स मीटर है। अब देखिए दोस्तों क्या यहाँ पर क्वेश्चन बोला है कि ताली बजाता है तो ताली बजाने के पाँच सेकंड बाद उसको प्रतिध्वनि सुनाई देती है। तो दोस्तों जब ताली बजाएगा तो पहले इस जो दो तरंग ध्वनि होगी, ध्वनि जो होगी पहले जाएगी फिर वापस आएगी, जाएगी वापस आएगी, तभी तो दोस्तों उसको सुनाई देगी। तो वहाँ पर बोला गया है गई और उसके बाद वापस आई, मतलब प्रतिध्वनि उसको पाँच सेकंड पश्चात सुनाई देती है। तो जो दोस्तों यहाँ पर पाँच सेकंड है वह जाने और आने में लगा समय, गई उसके बाद आई तो पाँच सेकंड उतने में समय लगा। उसके बाद चाल आपको दी हुई है कि कितने चाल से गई है, 346 मीटर पर सेकंड से। तो दोस्तों आपको पता है फार्मूला जो यहाँ पर प्रतिध्वनि वाला होता है, समय आपको पता है, समय उसके बाद टू इंटू जो दूरी होती है उसके बाद चाल। तो वही दोस्तों यहाँ पर मैंने फार्मूला लगाया हुआ है टी बराबर two x upon v. X क्यों रखा हुआ दोस्तों यहाँ पर, क्योंकि हमने चाल को दूरी को माना हुआ है एक्स। तो टी का मान दोस्तों यहाँ पर पाँच है कि पाँच सेकेंड पश्चात वह सुनाई दे रही है, जाने में लगा समय और आने में समय लगा, लगा समय दोस्तों टोटल हो जाएगा पाँच सेकेंड। तो ये हो गया समय। उसके बाद टू एक्स, एक्स का मान हमको निकालना है, वी का मान दोस्तों तीन सौ छियालीस दिया हुआ है। तो देखिए क्या किया मैंने यहाँ पर टू एक्स बराबर five into three four six कर दिया, थ्री फोर सिक्स। अब देखिए टू से थ्री फोर सिक्स को कट करेंगे आएगा one seven three, one seven three को दोस्तों फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे आएगा eight hundred sixty five metre. तो यही दोस्तों आपका राइट आंसर हो जाएगा, जो यहाँ पर ऑप्शन ए है आपका राइट हो जाएगा। तो देखते हैं कौन सा विकल्प यहाँ पर राइट है।
तो यहाँ पर दोस्तों जो दोस्तों आपका ऑप्शन ए है छियालीस का, ये आपका राइट हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है वह तापमान जिस पर ध्वनि का वेग जीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि के वेग का डेढ़ गुना होता है। देखिए आपको वह टेम्परेचर ज्ञात करना है कि जब आपका जो ध्वनि का वेग है डेढ़ गुना हो जाए। तो दोस्तों आपको यहाँ से एक चीज़ बहुत ही अच्छे तरीके से पता होगी, चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या दोस्तों आपको पता होगा। देखिए मैंने यहाँ पर लिखा भी हुआ है, लिखा है दोस्तों यहाँ पर, हम जानते हैं कि तापमान बढ़ाने पर ध्वनि का वेग भी बढ़ता है। दोस्तों जब हम लोग तापमान बढ़ाएंगे जीरो डिग्री सेल्सियस पे जो ध्वनि का वेग होता है तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड होता है। उसके बाद दोस्तों जब हम लोग बीस पर लेते हैं तो तीन सौ छियालीस या पैंतालीस हो जाता है। तो दोस्तों जैसे जैसे तापमान बढ़ता जाता है वैसे वैसे ध्वनि का वेग भी बढ़ता जाता है। लेकिन दोस्तों ध्वनि का वेग तापमान के वर्गमूल के समानुपाती होता है। जो दोस्तों फार्मूला होता है वह होता है, उसमें दोस्तों जो ध्वनि का वेग होता है वह तापमान के वर्गमूल के समानुपाती होता है। बात दोस्तों वही हो गई कि जब दोस्तों टी का मान बढ़ेगा तो वी का मान बढ़ेगा, लेकिन ये होता क्या है कि टेम्परेचर के वर्गमूल के बराबर होता है वी का मान। तो दोस्तों देखिए, तो मैंने यहाँ पर लिख लिया जो वी का मान है वह टेम्परेचर के वर्गमूल के समानुपाती होगा। अब जब दोस्तों यहाँ पर दो चाल प्राप्त होंगी और जो जब दो टेम्परेचर प्राप्त होंगे तब आपके लिए देखिए क्या हो जाएगा। पहले हमने मान लिया V one is equal to root T one, उसके बाद V two is equal to root T two, दोनों को आपस में भाग करा दिए तो V one upon V two हो गया। इधर दोस्तों टोटल ओवरऑल हमने रूट लगा लिया, T one upon T two हो गया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन ये बोल रहा है, क्वेश्चन आपको दिखाता हूँ यहाँ पर एक बार। देखिए क्वेश्चन में बोला गया है वह तापमान जिस पर ध्वनि का वेग जीरो डिग्री सेल्सियस पर ध्वनि के वेग का डेढ़ गुना हो जाता है। मतलब कि पहले आपका यदि v था तो बाद में कितना हो जा हो जा रहा है, एक दशमलव पाँच, मतलब कि डेढ़ गुना हो जा रहा है। दोस्तों वही किया गया यहाँ पर। पहले दोस्तों यहाँ पर वेग कितना था, पहले we one था, we one हमने ये माना, दूसरा जब दोबारा we to हो जाएगा तो we one का डेढ़ गुना, तो वही दोस्तों इसीलिए एक दशमलव पाँच we one कर दिया। तो we one दोस्तों we one लिख दिया, उसके बाद एक दशमलव पाँच we one कर दिया हमने। अब देखिए T one upon T two, T one का मान दोस्तों आपको पता है जीरो डिग्री सेल्सियस। अब आपको पता है वर्गमूल है, उसके बाद अपॉन का चिन्ह लगा है तो जीरो डिग्री सेल्सियस रखेंगे तो यहाँ पर आपका मान जीरो हो जाएगा। तो इसीलिए हमने डिग्री सेल्सियस में ना निकाल के इसको हम लोग केल्विन में परिवर्तित कर लिया है। तो आपको पता है कि जीरो डिग्री सेल्सियस पे दोस्तों कितने केल्विन होते हैं, दो सौ तिहत्तर। तो जीरो में दो सौ तिहत्तर जोड़ेंगे दो सौ तिहत्तर केल्विन हो जाएगा। तो यहाँ से दोस्तों सारी वैल्यूज़ पता हो गई हैं। अब देखिए क्या किया हमने, वी वन से we one को कट कर दिया, यहाँ पर बचा दोस्तों one upon one point five. अब क्या किया दोस्तों, दशमलव हटाया, जीरो बढ़ाया तो दस बटे पंद्रह प्राप्त हुआ, टेन अपॉन फिफ्टीन। तो इसको दोस्तों फाइव से कट करेंगे तो तीन और दो बचेगा। अब दोस्तों क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, तो इधर दोस्तों चार बटे नौ हो जाएगा, इधर दो सौ तिहत्तर बटे टी टू हो जाएगा। अब टी टू को मान निकालना है, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा दोस्तों T two is equal to छः सौ चौदह दशमलव दो पाँच केल्विन। अभी दोस्तों ये केल्विन में है यार। अब आपको यहाँ पर डिग्री सेल्सियस में मान निकालना था तो आपको पता है कि एक जीरो डिग्री सेल्सियस पे आपका कितना होता है दो सौ तिहत्तर, तो यहाँ पर इसमें दो सौ तिहत्तर घटा देंगे दोस्तों तो आ जाएगा आपका डिग्री सेल्सियस में। तो इस तरह दोस्तों आपका ये आंसर आ जाएगा टी टू बराबर तीन सौ इकतालीस दशमलव दो पाँच। तो यहाँ पर जो आपका ऑप्शन है सी नंबर ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये भी क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा, जो यहाँ पर सी नंबर विकल्प है तीन सौ इकतालीस दशमलव दो पाँच ये आपका राइट हो जाएगा। तो ये दोस्तों था अड़तालीस नंबर क्वेश्चन। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग सैंतालीस नंबर क्वेश्चन था, अब बढ़ते हैं हम लोग अड़तालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पर, निम्नलिखित आवृत्तियों वाली तरंगों में कौन सी तरंगें मनुष्य को नहीं सुनाई देंगी, ऐसी कौन सी तरंगें जो मनुष्य को नहीं सुनाई देंगी। तो दोस्तों आपको यहाँ पर पता है जो आइडिएबल तरंगें होती श्रव्य तरंगें, जो यहाँ पर श्रव्य तरंगें होती इनकी जो आवृत्ति होती कितनी होती है, जो एन इनका होता है, एन बराबर होता है बीस हर्ट्ज से जो होता है इनका बीस हज़ार हर्ट्ज होता है, ट्वेंटी के हर्ट्ज तक होता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर देखिए पहले विकल्प में, जो दूसरा विकल्प है इसमें दो सौ पचास हर्ट्ज दिया है तो इसमें आ रहा है, इस जो लिमिट है इसके अंदर ही आ रहा है, ये भी इस लिमिट के अंदर आ रहा है। लेकिन जो पंद्रह हर्ट्ज है ये दोस्तों नहीं आ रहा है, क्योंकि बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज होता है, बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज होता है, लेकिन यहाँ पर पंद्रह है। तो ये दोस्तों आपका जो विकल्प नंबर ए है यही राइट हो जाएगा, यही हम लोग नहीं सुन पाएंगे। तो ये दोस्तों हो गई आपकी अपश्रव्य तरंगें जो जिनका बीस से कम होता है जो आवृत्ति होती है। तो अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ध्वनि का वेग किस में अधिकतम होता है। तो आपको पता होगा ध्वनि का वेग किस में अधिकतम, जब ठोस प्राप्त हो जाएगा तो ठोस में जो ध्वनि का वेग होता है अधिकतम होता है, तो जो स्टील हो जाएगा इसमें वो राइट आपका विकल्प हो जाएगा, ध्वनि का वेग स्टील में सबसे अधिकतम होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि एक से, एक सेकेंड लोलक एक ऊंचे स्थान पर ले जाया जाता है जहां जी का मान नौ दशमलव आठ एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर के स्थान पर चार दशमलव तीन छः मीटर पर सेकंड स्क्वायर हो जाता है। अभी पृथ्वी पर है दोस्तों तो उसका जो जी का मान है नौ दशमलव आठ एक मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, लेकिन दोस्तों जब उसको थोड़ा ऊपर ले जाएगा ले जाया गया है तो जी का मान हो गया कम, तो तब सरल लोलक में क्या फ़र्क पड़ेगा ये आपको बताना है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसको कैसे सॉल्व करना है। मैंने इस तरह के कई क्वेश्चन दोस्तों कराए हुए हैं, चलिए एक बार और आपको करा देता हूँ। देखिए जब वह पृथ्वी पर था तब उसका जो आवर्तकाल का फार्मूला था वह था टी बराबर टू पाई इंटू रूट के अंदर एल अपॉन जी। तो इसको हमने मान लिया इक्वेशन फर्स्ट। उसके बाद दोस्तों हमने मान लिया कि जब वह पृथ्वी के कुछ ऊपर जाएगा तो जो उसका आवर्तकाल है वह कुछ परिवर्तित हो जाएगा। उसके बाद टू पाई ये आपका कांस्टेंट है, इससे कोई मतलब नहीं है, और एल के बारे में कुछ यहाँ पर स्पेसिफाई किया नहीं गया है तो एल को एल ही रहने देंगे। अब दोस्तों जी का मान चेंज हो रहा है नौ दशमलव आठ आठ से यहाँ पर चार दशमलव आठ हो रहा है, तो यहाँ पर जी का हमने मान लिया जी डैश है। यहाँ पर लिखा भी है जब उसको ऊंचे स्थान पर ले जाया जाता है तब दोस्तों जी का मान यहाँ पर परिवर्तित हो जाएगा, तो हमने मान लिया जी डैश हो गया। अब क्या किया, समीकरण एक में समीकरण दो से हमने डिवाइड किया, तो टी अपॉन टी डैश हो जाएगा, इधर टू पाई रूट के अंदर एल अपॉन जी, ये दोस्तों इस तरह हमने इसी को नोट कर दिया। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए इस वाले को इस इसमें नीचे नोट कर दिया। अब देखिए दोस्तों आपको यहाँ से एक चीज़ क्लियर हो रही होगी, टू पाई से टू पाई कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या दोस्तों, वो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। हमने जो यहाँ पर रूट एल अपॉन जी एक में लिखा हुआ है इसको अलग अलग कर लिया, root L upon root G, root L upon root G dash. तो देखिए यहाँ पर दोस्तों रूट एल से रूट एल कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या दोस्तों यहाँ पर, देखिए यहाँ पर बचा हुआ आपका यहाँ पर root G upon G dash, तो ये चौथी संख्या जाएगी ऊपर, तो ये हमने ऊपर ले आया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर अब आपको दिया हुआ था जो पृथ्वी पर जी का मान था वह था नौ दशमलव आठ एक, जो जी का मान था नौ दशमलव आठ एक था। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है जो पृथ्वी से ऊपर जाने पर कितना था चार दशमलव तीन छः, उसको रख दिया। अब दोस्तों देखिए हमने क्या किया, दोनों पक्षों का व्युत्क्रम कर दिया, तो इसको ऊपर ले जाएंगे और इसको नीचे ले आएंगे, इसको ऊपर इसको नीचे ले आएंगे, तो वही दोस्तों यहाँ पर किया गया है। अब देखिए चार दशमलव तीन छः से नौ दशमलव आठ एक में भाग देंगे तो आएगा कुछ आपका दो दशमलव दो पाँच, और जब दो दशमलव दो पाँच का वर्गमूल निकालेंगे तो आएगा एक दशमलव पाँच, एक दशमलव पाँच में दो से दोस्तों गुणा कर देंगे तो आएगा तीन सेकेंड। तो दोस्तों यहाँ पर जो पृथ्वी से ऊपर जाने पर जब जी के मान में चार दशमलव तीन छः का परिवर्तन होगा तो जो टी डैश का मान होगा, जो आवर्तकाल का मान होगा, वह तीन सेकेंड हो जाएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है इसका राइट हो जाएगा, जो विकल्प नंबर बी है ये राइट है। तो चलिए दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर जो इसका फिफ्टी नंबर क्वेश्चन था इसका जो विकल्प नंबर बी है तीन सेकेंड, ये सही है। चलिए अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पर लिखा हुआ है प्रयोगशाला में एक लोलक तीस दोलन पर सेकंड कर रहा है, मतलब कि एक सेकंड में तीस दोलन कर रहा है, तो मतलब कि जो एन बराबर है तीस है, तो मतलब यहाँ पर जो प्रयोगशाला में तीस कंपन कर रहा है। उसके बाद इससे उत्पन्न तरंग, जो इसमें उत्पन्न तरंग होगी वह कैसी होगी, विद्युत चुंबकीय तरंग होगी, पराश्रव्य तरंग होगी, ध्वनि तरंग होगी कि अपश्रव्य तरंग होगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता है तीस दोलन पर सेकंड कहें या फिर हम तीस हर्ट्ज कहें, बात दोस्तों ये एक ही हो जाएगी, तीस हर्ट्ज कहें या फिर तीस दोलन प्रति सेकंड कहें। आप अब आपको पता है दोस्तों यहाँ पर पराश्रव्य तरंगें क्या होती हैं, जिनकी बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक होती है। अपश्रव्य तरंगें क्या होती हैं, जिनकी बीस हर्ट्ज से कम होती है, लेकिन यहाँ पर क्या है तीस हर्ट्ज। अब उसके बाद विद्युत चुंबकीय तरंगें हो नहीं सकती क्योंकि इनमें दोस्तों विद्युत चुंबकीय तरंगों में यहाँ पर माध्यम नहीं होता, लेकिन इनमें माध्यम है क्योंकि यहाँ पर दोस्तों प्रयोगशाला में प्रयोग हो रहा है। तो उसके बाद तो ये तीस दोलन पर सेकंड तीस हर्ट्ज दिया हुआ है। अब बची दोस्तों ध्वनि तरंगें, तो ध्वनि तरंगें आपकी दोस्तों तीन प्रकार की होती हैं, एक होती है श्रव्य, दूसरी होती है पराश्रव्य, एक होती है अपश्रव्य। तो यहाँ पर दोस्तों जो ध्वनि तरंग का ऑप्शन होगा वह आपका राइट हो जाएगा।
चलिए अब बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब ध्वनि विरल से सघन माध्यम में जाती है तो क्या बदलता है? तो इनमें कौन कौन सी चीज़ें हैं जो बदलती हैं, चलिए आपको बताता हूँ। देखिए यहाँ पर तरंग दैर्ध्य ऑप्शन है, आवृत्ति ऑप्शन है, आयाम ऑप्शन है, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों मैंने जब आपको बताया हुआ था कि आयाम तो चेंज होगा ही नहीं, और यहाँ पर सॉरी दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको बताया हुआ था आवृत्ति तो चेंज होनी ही नहीं है, आवृत्ति तो चेंज होगी नहीं, जब माध्यम में परिवर्तन होगा तो आवृत्ति आपकी नहीं चेंज होगी, और यहाँ पर आयाम भी आपका नहीं चेंज होगा। इनमें से कोई दोस्तों कोई यहाँ पर तुक ही नहीं बन रहा, तो बचा तरंग दैर्ध्य, तो तरंग दैर्ध्य आपकी चेंज हो जाएगी। तो मैंने आपको बताया भी हुआ था यदि यहाँ पर तरंग दैर्ध्य दी हुई है और यहाँ पर एक चाल दी हुई है तो क्या चेंज नहीं होता, आवृत्ति नहीं चेंज होती, आयाम भी नहीं चेंज होता, क्या चेंज होगा, तरंग दैर्ध्य चेंज होगी। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए नेक्स्ट है, अनुप्रस्थ तरंगों में दो क्रमागत गर्तों के मध्य दूरी होती है। तो आपको बताया हुआ था जो गर्त बनते हैं इस तरह के दोस्तों आपकी तरंग दैर्ध्य बनती है, यहाँ पर गर्त की बात हो रही है, तो जो दो क्रमागत गर्त होते हैं इनको दोस्तों लेमडा बोलते हैं, लेमडा मतलब तरंग दैर्ध्य होती है। तो यही दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो यहाँ पर सी नंबर विकल्प है। तो उम्मीद है दोस्तों ये भी आपको समझ में आ गया होगा। अब है दोस्तों यहाँ पर वायु में जलवाष्प की मात्रा बढ़ने पर ध्वनि का वेग पहले से हो जाता है, कम होता है कि पहले जैसा रहता है या फिर अधिक होता है। दोस्तों जब मैंने आपको थ्योरी पढ़ाई थी और जब आपको महत्वपूर्ण तथ्य बताए थे, एक चीज़ बताया था, यदि जलवाष्प की मात्रा बढ़ रही है वायु में तो ध्वनि का वेग भी पहले की अपेक्षा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर जो चौवन का ए नंबर विकल्प है अधिक, यही आपको दोस्तों राइट विकल्प हो जाएगा। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए जो पचपन नंबर क्वेश्चन यहाँ पर बोला जा रहा है, चमगादड़ निम्नलिखित में से किस आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर जो क्वेश्चन है चमगादड़ किस आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है, तो आपको पता होगा जो चमगादड़ होता है पराश्रव्य तरंगों को सुन सकता है, तो जो होती हैं बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक, ट्वेंटी के हर्ट्ज से अधिक। तो यही इसका पचपन का बी नंबर विकल्प आपका राइट हो जाएगा। तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो छप्पन नंबर क्वेश्चन है। क्वेश्चन दिया हुआ दोस्तों यहाँ पर, हवा में ध्वनि का वेग 336 मीटर पर सेकेंड है। जब एक 560 हर्ट्ज आवृत्ति का स्वरित द्विभुज 20 कंपन करता है तो ध्वनि द्वारा हवा में तय की गई दूरी। तो यहाँ पर देखिए आपका जो ध्वनि का वेग है वी, वी 336 मीटर पर सेकेंड दिया हुआ है। जब एक 560 हर्ट्ज की आवृत्ति का एक स्वरित द्विभुज 20 कंपन कर रहा है, यहाँ पर दोस्तों एक सेकेंड में कंपन कितने हो रहे हैं 560, तो यहाँ पर 20 कंपन के लिए आपको निकालना है। चलिए दोस्तों कैसे सॉल्व करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ और आपको समझा देता हूँ। देखिए तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ आपको पता है, एन बराबर जो आपका, सॉरी दोस्तों यहाँ पर, तो दोस्तों चलिए दोबारा से यहाँ पर करता हूँ, यस। चलिए दोस्तों यहाँ पर देखते हैं, तो एन बराबर दोस्तों आपको दिया हुआ था 560 हर्ट्ज, या फिर इसको लिख सकते हैं कंपन प्रति सेकंड। तो आपको पता है यहाँ पर एक से, एक सेकंड में कितने कंपन हो रहे हैं, 560 कंपन, एक सेकंड में 560 कंपन। तो यहाँ पर दोस्तों आपको पता है एक फार्मूला, वी का मान आपको पता ही है 336 मीटर पर सेकंड। तो वी बराबर एन लेमडा, तो लेमडा का मान निकालेंगे वी अपॉन एन हो जाएगा, तो तीन सौ छत्तीस बटे पाँच सौ साठ करेंगे आएगा जीरो दशमलव छः मीटर। अब दोस्तों ये जीरो दशमलव छः मीटर आया है, क्या दोस्तों हम इसको ये बोल सकते हैं कि एक कंपन में तय की गई दूरी? क्योंकि दोस्तों देखिए यहाँ पर 336 मतलब मीटर पर सेकंड इसका मात्रक हो गया, उसके बाद कंपन प्रति सेकंड, कंपन प्रति सेकंड, सेकंड से सेकंड दोस्तों कैंसिल हो जाएगा, अब बचेगा मीटर अपॉन कंपन, तो मीटर अपॉन कंपन बचेगा, तो इसको बोल सकते हैं एक कंपन में इतने मीटर। तो दोस्तों एक कंपन में तय की गई दूरी कितनी, जीरो दशमलव छः मीटर दूरी तय करेगा, एक कंपन में जीरो दशमलव छः मीटर दूरी तय तय करेगा। तो आपको निकालना था बीस कंपन में कितनी दूरी तय करेगा, तो एक कंपन के लिए निकाल लिया, बीस के लिए निकालना है तो बीस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा बारह मीटर, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। दोबारा समझा देता हूँ दोस्तों, देखिए यहाँ पर बोला गया था कि जो यहाँ पर आपको एन का मान दिया हुआ है 560 हर्ट्ज दिया हुआ है, कंपन पर सेकंड भी इसको बोल सकते हैं। वी का मान दिया हुआ है, लेमडा का मान निकाला जीरो दशमलव छः मीटर आया। अब आपको दोस्तों जो यहाँ पर सूत्र पता है या फिर बोल देते हैं जो आपको मात्रक पता है, वी का होता है मीटर पर सेकेंड, उसके बाद इसका होता है कंपन प्रति सेकेंड, तो सेकेंड से सेकेंड कैंसिल हो जाएगा, आएगा मीटर अपॉन कंपन। तो क्या इसको हम ये बोल सकते हैं एक कंपन में इतने मीटर दूरी तय की जा रही है, तो एक कंपन में कितनी दूरी, जीरो दशमलव छः, तो बीस कंपन में इसका मल्टीप्लाई कर देंगे। तो उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका राइट है, देख लेते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दोस्तों जो ऑप्शन डी है वह राइट हो जाएगा। जो यहाँ पर छप्पन नंबर क्वेश्चन है, ऑप्शन डी बारह मीटर, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग सत्तावन नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपको मैं पढ़ के सुना देता हूँ। तो देखिए आप देख भी पा रहे होंगे, क्वेश्चन है यहाँ पर, किसी ध्वनि स्रोत से 550 मीटर की दूरी पर बैठा हुआ कोई व्यक्ति 500 हर्ट्ज की आवृत्ति ध्वनि सुनता है, हर्ट्ज आवृत्ति की ध्वनि सुनता है। स्रोत से आदमी के कान तक पहुँचने वाले दो क्रमागत संपीड़न संपीड़नों का समयांतराल आपको ज्ञात करना है। तो देखिए जो आपके क्रमागत संपीड़न होते हैं, देखिए ये हो गए, इस तरह आपके बने होते हैं दोस्तों। एक होता है आपका संपीड़न, एक होता है विरलन। तो मान लीजिए ये संपीड़न है, तो इनमें दोस्तों जो संपीड़न होता है यही आपका होता है। अब आपको ये चीज़ पता होगी दोस्तों कि दोलन क्या होता है। जो एक दोलन होता है, इस तरह मैंने बनाया हुआ था और इस तरह आपको बताया हुआ था कि जब ये यहाँ से यहाँ, देखिए यहाँ से ये यहाँ गया, फिर यहाँ गया, जब यहाँ वापस आता है, मतलब कि दोस्तों क्या हुआ, कि ये यहाँ से ऐसे गया, उसके बाद फिर वापस ऐसे आया, जब अपने इसी स्थान पर वापस आएगा तो ये दोस्तों कितना होता है, एक दोलन होता है। तो ये दोस्तों आपका एक दोलन कहलाता है। तो एक दोलन को तय करने में कितना समय लगता है वही आपका आवर्तकाल कहलाता है। चलिए आपको नीचे एक बार और समझाता हूँ जहाँ पर मैंने सॉल्व किया हुआ है क्वेश्चन को। तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा हुआ है एक कंपन या फिर दोलन को पूरा करने में लगा समय दोस्तों आवर्तकाल कहलाता है। कैसे, देखिए इसको इस तरह हम लोग बनाते हैं, इस तरह से दोस्तों जब यहाँ से यहाँ तक जितना जाते हैं उसी को तो हम लोग एक दोलन बोलते हैं। अब इसी में जितना समय लगता है उसी को आवर्तकाल बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर लैम्डा का मान दिया हुआ है, लैम्डा का मान 525 मीटर, मतलब कि दोस्तों जो ये आपकी दी हुई है इसका मान आपको 525 मीटर दिया हुआ है। आगे दोस्तों एन का मान आपको 500 हर्ट्ज दिया हुआ है। तो यहाँ पर टी का मान ज्ञात करना है। अब हर्ट्ज क्या होता है दोस्तों, कंपन प्रति सेकंड। तो एक सेकंड में कितने कंपन कर रहा है, यहाँ पर आपके 500 कंपन हो रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर टी का मान निकालेंगे तो वन बाई एन होता है, वन बाई पाँच सौ कर देंगे मतलब कि वन बाई फाइव हंड्रेड, तो यहाँ पर आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो जीरो दो सेकेंड। तो आपको समझ में आ गया होगा कैसे किया मैंने। तो ये वाला आपको कॉन्सेप्ट याद रखना है कि यहाँ से यहाँ तक जाने में दोस्तों जो एक दोलन हुआ तो यहाँ पर कितने दोलन हो रहे हैं, 500 यहाँ पर कंपन हो रहे हैं। उसके बाद ये एक दोलन कहलाता है। इसी में आपको समय निकालना था। तो उम्मीद है दोस्तों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर ऑप्शन डी जो है वह आपका राइट हो जाएगा। तो ये था दोस्तों क्वेश्चन नंबर आपका 57। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन को खोजना पड़ेगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर है, किसी धागे से 25 ग्राम का गोलक लटकाने पर आवर्तकाल 3 सेकेंड है। यदि 25 ग्राम के स्थान पर 50 ग्राम का लोलक लटकाएं तब आवर्तकाल क्या होगा। तो आपको पता है दोस्तों जो सरल लोलक गति में जो आपका आवर्तकाल होता है, आवर्तकाल पर जो m का मान होता है उसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। फिर से बता देता हूँ, जो आपका दोस्तों टाइम पीरियड होता है, जो आपका टाइम पीरियड होता है उस पे मास का दोस्तों कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता, आपको ये याद रखना है। मास कुछ भी हो टाइम पीरियड पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा दोस्तों। इसका राइट विकल्प हो जाएगा डी नंबर, इनमें से कोई नहीं। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब उनसठ नंबर क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया हुआ है क्वेश्चन। क्वेश्चन है यहाँ पर, सरल लोलक में जब विस्थापन आयाम के बराबर हो तो गतिज ऊर्जा होती है। यहाँ पर बोला जा रहा है जब विस्थापन आयाम के बराबर हो। दोस्तों आयाम क्या होता है आपका अधिकतम विस्थापन। अधिकतम विस्थापन जब दोस्तों होता है आपका मतलब आयाम होता है तो वी का मान कितना होता है, चलिए आपको बताता हूँ प्रैक्टिकली। देखिए ये दोस्तों यहाँ पर आपका दिया हुआ है, जो यहाँ से ये चलेगी तो यहाँ गई, यहाँ गई, मान लीजिए यहाँ पर इसका अधिकतम विस्थापन होता है। अधिकतम विस्थापन मतलब कि यहाँ पर आपका आयाम होता है।
दोस्तों जहाँ पर उसका आयाम होता है वहाँ पर जाके पहले थोड़ी देर रुकेगी तब वापस आएगी। मतलब कि कोई भी दोस्तों वस्तु जब कंपन करेगी तो जब वह अपनी अधिकतम स्थिति में पहुँचेगी, जब वहाँ पर रुकेगी तब वापस आएगी। तो वहाँ पर v का मान क्या हो जाता है, जीरो। जहाँ पर आयाम होगा मतलब अधिकतम विस्थापन हो जाएगा। तो v का मान जीरो, तो आपको फार्मूला पता है k बराबर होता है half M V square. V का मान दोस्तों जीरो हो जाएगा तो k का मान भी कितना हो जाएगा, यहाँ पर जीरो हो जाएगा। तो जो आपकी गतिज ऊर्जा होगी शून्य हो जाएगी। कैसे मैंने आपको बता दिया, जब आपका आयाम विस्थापन के बराबर हो जाएगा तो उसको हम लोग अधिकतम विस्थापन बोलते हैं। जब अधिकतम विस्थापन होता है तो v का मान जीरो होता है। V का मान जीरो होने का मतलब है कि जो आपकी पोटेंशियल एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी, वह आपकी जीरो हो जाएगी। तो उम्मीद है ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन दिया हुआ है, किसी माध्यम में चलने वाली दो यांत्रिक तरंगों की आवृत्तियों का अनुपात तीन अनुपात चार है। आवृत्ति दोस्तों मतलब कि N one ratio N two आपका थ्री रेशियो फोर दिया गया है। आगे आपको लैम्डा वन लैम्डा टू ज्ञात करना है, मतलब कि तरंग दैर्ध्य का अनुपात। उसके बाद आवर्तकाल का अनुपात ज्ञात करना है। तो आपको फार्मूला पता है दोस्तों, v बराबर होता है एन लैम्डा। ये फार्मूला आपको बहुत ही अच्छे तरीके से पता है, v बराबर एन लैम्डा। तो यहाँ से दोस्तों एक चीज़ आपको पता होगी, जो लैम्डा का मान होता है वह एन के व्युत्क्रमानुपाती होता है, क्योंकि आपस में मल्टीप्लाई लिखे हैं, लैम्डा बराबर क्या होता है we by N. तो जो लैम्डा का मान होता है एन के व्युत्क्रमानुपाती होता है। जो यहाँ पर एन का मान है वह लैम्डा के मान के व्युत्क्रमानुपाती होता है। मतलब कि यदि इसका अनुपात दोस्तों यहाँ पर तीन अनुपात चार दिया हुआ है तो इसका कितना हो जाएगा, चार अनुपात तीन, जस्ट उल्टा हो जाएगा क्योंकि ये अनुक्रमा व्युत्क्रमानुपाती होते हैं। तो एक दोस्तों जो आएगा चार रेशियो तीन आएगा, चार अनुपात तीन हो जाएगा। ये हो गया दोस्तों लैम्डा, ये हो गई दोस्तों लैम्डा। अब आपको आगे पता है आवर्तकाल का अनुपात। तो आवर्तकाल के लिए दोस्तों आपको पता है कि n बराबर होता है वन बाई टी। तो n का मान इसमें क्या होता है, व्युत्क्रमानुपाती होता है। जो n का मान होता है आवर्तकाल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यदि n का रेशियो दोस्तों तीन रेशियो चार है तो आवर्तकाल का कितना हो जाएगा, चार रेशियो तीन। तो दोस्तों दोनों में चार रेशियो तीन आए तो सी नंबर विकल्प आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर t बराबर वन बाई एन पता है, उसके बाद दोस्तों n बराबर वन बाई लेमडा पता है। तो दोस्तों जो दोनों आपके व्युत्क्रमानुपाती होते हैं तो दोनों का दोस्तों जो मान आएगा आएगा चार रेशियो तीन। तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा। आगे दोस्तों देखिए इकसठ नंबर क्वेश्चन है, अनुप्रस्थ तरंगें उत्पन्न की जा सकती हैं। दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको कन्फ्यूजन होगा, बुक में कुछ अलग आंसर दिया है, जब मैंने थ्योरी पढ़ाई थी उस पर बताया भी था कि जो अनुप्रस्थ तरंगें होती है वह केवल आपकी ठोस में और द्रव में उत्पन्न की जाती हैं। जो आपकी अनुप्रस्थ तरंगें होती है केवल दोस्तों सॉलिड में और लिक्विड में उत्पन्न की जाती हैं। दोस्तों यही इसका राइट भी है, लेकिन जो बुक में यहाँ पर विकल्प है वह डी नंबर विकल्प राइट है, लेकिन जो मेरे हिसाब से राइट होना चाहिए वह होना चाहिए बी नंबर विकल्प। तो अकॉर्डिंग टू मी दोस्तों यहाँ पर आपका बी नंबर विकल्प राइट होगा। बुक क्या कहती है I don't know, लेकिन जो लॉजिक है वो मैंने यहाँ पर आपको बता दिया, तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए यहाँ पर बासठ नंबर क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है दोस्तों यहाँ पर, एक मनुष्य 900 मीटर दूर स्थित सीटी की ध्वनि सुनकर अपनी घड़ी मिलाता है। मतलब कि आपने यहाँ से सीटी बजाई, कोई 900 मीटर दूर आदमी खड़ा है, उसने अपनी घड़ी मिलाना शुरू किया। मान लीजिए आपने बोला कि जब 9 बजेगा तो हम सीटी बजाएंगे, तो आपने सीटी बजाया, उसने समय मिलाया, तो कुछ दोस्तों तरंग को चलने में कुछ समय लगा होगा, तो वही आपको बताना है कितना दोष रह जाएगा। मतलब जब कुछ समय हो जाएगा तब वो समय मिलाएगा, तो कुछ सेकंडों में वहाँ पर दोष आएगा। कैसे निकालना है देखिए, सॉल्व करके रखा हुआ है मैंने यहाँ पर, यदि सॉल्व होगा तो आपको दिखा दूंगा, यदि नहीं सॉल्व होगा तो आपको बताऊंगा। देखिए मैंने यहाँ पर सॉल्व नहीं किया हुआ, चलिए आपको बताता हूँ कैसे सॉल्व करना है। तो ये क्वेश्चन है, देखिए तो यहाँ पर दोस्तों आपको बोला जा रहा है कि 900 मीटर दूर स्थित कोई व्यक्ति है, तो आपको पता है दोस्तों जब 900 मीटर दूर है उसके बाद आपकी चाल 330 मीटर पर सेकंड दी हुई है, तो उसको जाने में कुछ समय लगा होगा। तो 900 मीटर को चलने में लगा समय, तो v बराबर क्या होता है आपका, चाल बराबर होती है दूरी बटे समय, तो d by T, D by T होता है। यहाँ पर v का मान दिया हुआ है, d का मान दिया हुआ है, t का मान ज्ञात करना है। T बराबर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर आपका d बाई वी, d दिया हुआ है 900 मीटर और v दिया हुआ है 330। अब दोस्तों आप इसका डिवाइड करेंगे तो आएगा 2.7 सेकेंड। मतलब कि दोस्तों जब वह समय मिलाएगा तो उसके समय में कितना दोस्तों फर्क होगा, 2.7 सेकेंड का। यदि वहाँ दोस्तों यदि कोई व्यक्ति होगा तो उसका समय और जो वहाँ 900 मीटर दूर व्यक्ति होगा उसका समय 2.7 सेकंड का अंतर होगा। अब देखते हैं कौन सा विकल्प सही होगा। देखिए यहाँ पर अप्रॉक्सीमेट है। अब यहाँ पर एक चीज़ और है, 3 सेकंड तेज होगा कि 3 सेकंड सुस्त होगा। अब देखिए यहाँ पर आपको पता है कि यहाँ से जाएगा तो कुछ टाइम लगेगा, मतलब कि समय क्या होगा, लेट होगा। लेट होने का मतलब है कि सुस्त होगा, तो 3 सेकंड सुस्त इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सरल लोलक का चंद्रमा के तल पर आवर्तकाल शून्य होगा या घटेगा या बढ़ेगा या समान रहेगा। तो अकॉर्डिंग टू मी दोस्तों इसका भी जो यहाँ पर आंसर है गलत दिया हुआ है बुक में। जो देखिए जब यहाँ पर चंद्रमा पर आप ले जाएंगे तो जी का मान दोस्तों क्या है, घटेगा। जब जी का मान घटेगा तो टी का मान क्या है, बढ़ेगा। तो यहाँ पर जो सी नंबर विकल्प है वो राइट होना चाहिए, जो तिरसठ का यहाँ पर सी नंबर, लेकिन बुक में क्या दिया हुआ था, बी नंबर विकल्प राइट है। लॉजिक दोस्तों यही कहता है, लॉजिक टी बराबर है टू पाई रूट के अंदर एल अपॉन जी। जब जी का मान दोस्तों यहाँ पर घट रहा है तो टी का मान क्या होगा, बढ़ेगा। जब जी का मान बढ़ेगा तो टी का मान भी यहाँ पर क्या होता है, बढ़ता है। जी का मान बढ़ता है तो टी का मान घटता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या होता है, जी का मान जी बाई सिक्स होता है। चंद्रमा पर दोस्तों जो जी का मान होता है वह पृथ्वी की अपेक्षा एक बटे छः हो जाता है, मतलब घट जाता है। जब जी का मान घटेगा तो टी का मान बढ़ेगा, वही यहाँ पर आपको बता दिया मैंने।
अब देखिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है, क्वेश्चन देखिए क्या है यहाँ पर, जो दोस्तों यहाँ पर पैंसठ नंबर क्वेश्चन है, बिल्कुल दोस्तों इजी क्वेश्चन है, बहुत ही। देखिए क्या करना है यहाँ पर। सो दोस्तों चौंसठ नंबर की बात हो रही है, चौंसठ नंबर क्वेश्चन देखिए क्या बोला गया है यहाँ पर, एक पंडु एक पनडुब्बी पर एक सुनार युक्ति लगी है, यदि यह युक्ति एक संकेत भेजती है और उसकी प्रतिध्वनि पाँच सेकंड के बाद ग्रहण करती है, यदि पनडुब्बी से वस्तु की दूरी 3620 मीटर हो तो ध्वनि की चाल होगी। तो देखिए यहाँ पर कहने का मतलब ये प्रतिध्वनि कितने सेकंड बाद, पाँच सेकंड बाद सुनाई देती है। कोई भी चीज़ यहाँ पर कोई ध्वनि भेजी गई है तो गई दोस्तों फिर वापस आई तो टोटल कितना समय लगा, पाँच सेकंड लगा। उसके बाद पनडुब्बी और दोस्तों जो यहाँ पर पनडुब्बी से वस्तु की दूरी है 3620 है, तो आपको पता है जो दूरी ली जाती है कौन सी ली जाती है, जाने में जो दूरी होती है और आने में, तो इसीलिए क्या लिखा जाता है टू एक्स। एक्स का मान छत्तीस सौ बीस है तो यहाँ पर टू एक्स है। तो देखिए क्या करेंगे, तो छत्तीस सौ बीस इंटू टू, क्योंकि यहाँ पर जाएगी और उसके बाद वापस आएगी, उसके बाद समय दिया हुआ है पाँच, तो वी का मान आएगा तो भाग देंगे दोस्तों, यहाँ पर वी का मान आ जाएगा। तो आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा, पाँच का भाग देंगे, इसको काटेंगे, जो आपका मल्टीप्लाई करके आएगा वही दोस्तों यहाँ पर वी का मान आ जाएगा। अब देखिए पैंसठ नंबर क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पैंसठ नंबर क्वेश्चन में क्या बोला गया है, विद्युत चुंबकीय तरंग जिसकी तरंग दैर्ध्य तीस सेंटीमीटर है, लैम्डा का मान दोस्तों यहाँ पर तीस सेंटीमीटर दिया हुआ है, वी का मान दिया हुआ है तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड, तो आवृत्ति आपको मतलब कि एन का मान ज्ञात करना है। तो दोस्तों फार्मूला आपको पता है, पैंसठ नंबर देखिए मैंने यहाँ पर सॉल्व किया होगा। तो देखिए ये क्वेश्चन है, तरंग दैर्ध्य दोस्तों लैम्डा का मान दिया हुआ है तीस सेंटीमीटर, तो देखिए सेंटीमीटर में मीटर में चेंज करेंगे, सौ से भाग देंगे, सौ से भाग देने का मतलब है कि ऊपर हमने टेन की पावर माइनस टू कर दिया तो ये मीटर में चेंज हो गया। तरंग का वेग वेग वी भी लिख सकते हैं, सी भी लिख सकते हैं, तो तीन इंटू दस की पावर आठ मीटर पर सेकेंड है। एन बराबर दोस्तों वी अपॉन लेमडा फार्मूला लगाएंगे, तीन इंटू दस की पावर आठ अपॉन तीस इंटू दस की पावर माइनस टू। अब देखिए यहाँ से हमने दस की पावर आठ से हमने एक दस ले लिया, तीन की जगह हमने यहाँ पर तीस कर लिया, इसे इधर इधर कर दिया दस की पावर सात, इसको दस की पावर माइनस दो को ऊपर ले जाएंगे दस की पावर दो हो जाएगा, तीस से तीस कट जाएगा, दस की पावर सात और दस की पावर दो मिलके दस की पावर नौ हो जाएगा। और दोस्तों जो यही है ये दोस्तों यहाँ पर एच की जगह एन होगा। दोस्तों जो एन है यही आपका दस की पावर नौ हर्ट्ज, यही आपकी आवृत्ति हो जाएगी। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर जो है विकल्प इनमें से कोई नहीं, तो यहाँ पर एक विकल्प होगा इनमें से कोई नहीं, यही आपका राइट हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। तो पैंसठ नंबर क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम लोग छाछठ नंबर क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है देखिए, यदि किसी तरंग का आयाम दोगुना कर दिया जाए तो उसकी तीव्रता में क्या फ़र्क पड़ेगा। तो दोस्तों आई बराबर होता है ए स्क्वायर, जो आई बराबर जो आई बराबर होता है ए स्क्वायर होता है, तो यहाँ पर बोला आयाम दुगना किया जाए तो उसकी तीव्रता पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तो दोस्तों आयाम का मान दोस्तों दुगना कर दिया जाए तो इसकी तीव्रता पर क्या फ़र्क पड़ेगा, चार गुना हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो आई होता है वह ए स्क्वायर के समानुपाती होता है। तो ए स्क्वायर का मतलब कि यहाँ पर ए का मान जब दो होगा, दो गुना होगा, तो जो आई का मान होगा चार गुना हो जाएगा, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है। तो इसका दोस्तों चार गुना आंसर राइट हो जाएगा। यहाँ पर जो सी नंबर विकल्प है इसका राइट हो जाएगा। फिर दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है सिक्सटी सेवन नंबर क्वेश्चन, ध्वनि की तीव्रता को मापते हैं। ध्वनि की तीव्रता की मात्रा क्या होता है आपको पता है, डेसिबल, जो आपका बी नंबर विकल्प राइट है। तो दोस्तों इस तरह मैंने आपको सारे क्वेश्चन करा दिए, सभी क्वेश्चन का सोल्यूशन आपको बता दिए, पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो उम्मीद है आपने वीडियो पूरा देखा होगा। वीडियो पूरा देखा तो दोस्तों लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों वीडियो को एक बार अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही, तब तक के दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।